हाई दोस्तों स्मार्टफोन बनाने वाली कमपनी टेक्नो ने भारत में अपना एक नया स्मार्टफोन लॉंच गया है जिसे टेक्नो कैमाउन 18 फोन जो है सिंगल रैम वेरेंट में लॉंच हुआ है इसके 4GB और 108GB वेरेंट के कीमत 14,999 रुपए रखी गई है फोन परपल दस ग्रे और सेडमिक वाइट कलर आप्शन में आता है फोन की खरेदी के जो है 1999 रुपए वाली बर्ट्स टू जो है मुफत में मिल सकती है फोन की सेल जो है 27 डिसेंबर से जो है देशबर में 50 से ज्यादा रिटेल स्टोर पर शुरू हो जाएगी साती में ये फोन जो है फिलिप कार पर आउनलाइन भी मिलेगा इसमें जो है आपको काफी ज्यादा अकरशक फीचर भी देखने को मिलेंगे इसकी खास बात अगर हम करें तो इसमें 48 मेगापिक्सल का अल्टरा क्लियर सेल्फी कैमरा दिया गया है साती में रियर में 48 मेगापिक्सल का AI triple camera setup भी दिया गया है फोन में TOI supported super night और professional video shooting mode भी दिया गया है साती में फोन में 5GB का virtual memory expansion भी गया है इसमें 6.8 इंच का सेंटर पंचोल डिस्पले मिलता है जिसमें Full HD Plus का जो है रेजुलेशन है इसमें 90 Hz का रिप्रेश रेट मिलता है और साइड बाउंटेज फिंगर स्कैनर भी मिलता है जो के पावर बटन में दिया गया है और कैमेरे की बात करें तो इसमें triple rear camera setup दिया गया है जिसमें primary 48 megapixel का है 2 megapixel का depth sensor और 2 megapixel का micro camera है और इसमें Mediatek का जो है Helio G88 processor मिलता है फोन में 5000 mAh के बैटरी मिलती है 18W के फॉस्चारिंग मिलती है इसमें HiOS पर 8.0 पर ये काम करता है और connectivity के लिए 4G volt USB type support 3.5 headphone jack मिलता है Wi-Fi Bluetooth GP support मिलता है तो अगर आपका जो budget है वो 15,000 के अंदर होगा तो आपके लिए ये option available हो जाता है जो के भारत में available है